Hello friends, I am Aditya and you are watching German Class. Welcome back to the new class. New vocabulary and new class new video. Let's begin with today's class. यह दिखरो आप एक आर्टिकल है, बांगलदेश का. बांगलदेश में गर्मी इतनी ज़्यादा पढ़ रही है कि स्कूलों को बंद करना पढ़ा है. और यही इस्से लेटीड न्यूस है हम देखेंगे आपे. बांगलदेश में temperature 42L तक होने के कारण स्कूल्स को सारे स्कूलों को बंद कर दिया गै. तो गर्मी तनी ज़दा पढ़ ऊढ़ी है, तेम्परिस इतना ज़दा होआ है कि स्कूल्स को बंद कर दिया गबे. यहीं पर हमने वोकेब देखते है. टेंपराटूर, देखरा, डी टेंपराटूर, प्लूरल है यहां पे, तो टेंपराटूरन फॉन बिसू, मतलब बिसू मतलब तिल, कहां तक पहुंच गे, 42 डिगरी, स्वाइन फिर सेच ग्राड, हम ग्राड लिखते हैं ठीके, डिगरी सेल्सियस बोलते हैं, जर्मन हम ग्रा इस आक्षियोन, save the children mid, और ऐसा बताया है, और्गनेजिशन एक, जो बच्चों के लिए काम करती है, ठीके, save the children, उनका ऐसा कहना है, mid Thailand, the verb देख रहाँ पर, mid Thailand means to inform, तो प्रटेरेटू में, टाइल्ट, mid, mid Thailand means to inform, informiran, mid Thailand, but mid Thailand is a dative verb, ठीके, tight mid, एस जाए, बेराइट्स दास वाइठे यार, इन फॉल्ग इन बंगलदेश, सूं, गिस्वंदन जाए, डिशूलन सू श्लीसन, राइट, एस जाए, बेराइट्स दास स्वाइठे यार, मतलए ये सेकंड यार है, कि बंगलदेश में स्कूल्स को बंद करना पड़ गया है, ऐसा, सेकंड टाइम, ठीक है, सेकंड यार, ये दूसरी बार हुआ है, ये गर्मी की वाइट से स्कूलों को बंद कर दिया, बंद करने के एके मला के और स्कूलों को बंद कर दिया जाएं, अ हम पर ये जाए, ये कहें इस इंडिएक आए and, ठीक है, चैनल पर जाएए और प्ले लिस्ट में सर्च करेंगे, आपको मिलेगी वीडियोस इंडर्ट रेड़ेगे. इसका मतलब क्या है? कि जो डिमा, जो क्लामिेट की जो बार्ट एफट्स और जिसे गडर्मी बढ़ रही है, ये ग्लोबल वार्मिंग के वाज़े, जो इफेक्स है, जो देडिव एफेक्स है, उसके वज़ेसे राइट्स गुझा सित्वाट्स, और Lebens Uhumnd rights, घुमन एछ उन राइट्स को भी दबा दिया गया है, ठीक है, उन राइट्स को भी बिद्रोड साइन, उनको भी किस तरह से डेंजर में आ गया है, क्योंकि it's a right of children to get education, और education नहीं मिल रही है, क्योंकि school बंद कर दिये गये हैं, because of the heat waves, because of the high temperature, तो children's के rights हैं, वो भी कही न कही खतम होते दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, schools बंद कर दिये गये हैं, और children's का rights है, वो right भी एक तरह से, बिद्रोड जाइन, ठीक है, वो danger में है, ठीक है, सफर कर रहा है, children's के right जो सफर कर रहे है, right to get education, वो सफर कर रहे है, तब हम basically जर्मन सीख रहे हैं, इस news article की help से, ठीक है, यह आप देख सकते हो, सेट्डे एफ होईटे में, आपको वेबसाइट पर मिल जागा यह news, बंद की news है, ऐसे हम news के थरूम जर्मन सीख रहे हैं, तो ऐसा ही इस helping organization ने बोला है, helps organization means helping organization, इसने बताया है, कि ऐसा ही हुआ Philippines और South Sudan में, जहां पे भी schools को कुछ weeks पहले, already heat की वज़े से बंद करना पड़ा था, थेकर हो, heat's bedding, heat इतनी ज़्यादा होई थी के schools को बंद करना पड़ा था, बेराइट मतला already, यह हमने पहले में पढ़ा था वीडियो में, बेराइट, Sean, बेराइट already, school को बंद करना पड़ा था, फिलिपिन्स में और South Sudan में, आप, that's all in this class, in this video, I hope you like it, so like करना, channel को subscribe कर लेना, see you in the new video, bye-bye, जेख प्रिया,